जी, प्रैक्टिकल स्टार्ट करने से पहले ये हमारा लास्ट जो है मेजर थियरी का पार्ट है। ये हम देखेंगे कि एक गिट का जो प्रोजेक्ट है उसकी कितनी, उस प्रोजेक्ट की कितनी स्टेट्स होती हैं, स्टेजेस यहाँ पे स्टेट्स हैं, ठीक है, और उसमें ये उसी उन्हीं से रिलेटेड है जो हमने ये लास्ट चीज़ें देखी हैं। तो अब हम ज़रा प्रैक्टिकली जाने से पहले थोड़ा सा जो हमारा लास्ट टॉपिक है इसको, इसकी एनाटॉमी को अंडरस्टैंड करने का, वो हमें अभी देखना है। तो देखिए, सबसे जो पहली चीज़ है जो प्रोजेक्ट के अंदर होगी, एक डॉट गिट डायरेक्टरी होगी, जो कि हम इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक से, नेक्स्ट जो हमारे प्रैक्टिकल स्टार्ट हो रहा है थ्रू आउट, उससे हम ये चीज़ देखेंगे। सो एक dot git dot git directory होती है जो कि एक्चुअल रिपोजिटरी होती है गिट के प्रोजेक्ट की, यानी इसके अंदर जितना मेटा डाटा है, जितनी ब्रांचेस की इंफॉर्मेशन है, जो डाटा है, वो सारे का सारा कहाँ होता है, डॉट गिट डायरेक्टरी में। It means कि जब आपने रिमोट सर्वर से कोई भी चेंजेस, कोई भी फाइल्स आपने पुल की है अपने पास, तो क्या है वो कहाँ पे जाएंगी, गिट रिपोजिटरी के अंदर, जो Git direct dot Git directory के अंदर वो सारी फाइल्स आ जाएंगी। ये आपका प्रोजेक्ट की ओरिजिन यहीं से होता है तमाम प्रोजेक्ट्स का, ठीक है, और ये एक्चुअल डाटाबेस इसी में सेव होती है। उसके बाद हमारे पास आ जाती है वर्किंग डायरेक्टरी। वर्किंग डायरेक्टरी वो आपका एक्चुअल गिट से बाहर एक फोल्डर होता है जहाँ पे आपने अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर आप अपने डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, सी प्लस प्लस का कोड हो, जावा का कोड हो, कोई भी कोड हो, एच टी एम एल, जो आप काम कर रहे हैं जिस फोल्डर में, वो आपका क्या है, वर्किंग डायरेक्टरी कहलाती है। तो ये क्या कहती है, ये आपकी सिंगल कॉपी होती है जो कि आपने कोई भी एक वर्जन को चेकआउट किया होता है। This is a single copy also known as checkout of one version of the project, ठीक है। जो आपका असल कोड है वो कहाँ पे लेके आता है, ये गिट से आपकी वर्किंग डायरेक्टरी में सारा आ चुका होता है। तो ये गिट से गिट डायरेक्टरी एक्चुअली क्या हो जाती है, लोकल रिपोजिटरी हो जाती है। गिट डायरेक्टरी आपकी लोकल रिपोजिटरी है, तो वहाँ से ये जो डाटा है ये किस में आ जाता है, आपकी वर्किंग डायरेक्टरी के अंदर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ से पहुँचे हम गिट डायरेक्टरी से वर्किंग में, जहाँ पे आपने अपना काम किया और अपना काम करने के बाद आपने स्टेजिंग एरिया पे उस फाइल को ऐड कर दिया। सो ये तीनों प्रैक्टिकल काम है, हम तीनों ये काम करेंगे नेक्स्ट क्लिप में, नेक्स्ट आने वाले क्लिप्स में, not next clip, next में हमने देखना है हम कैसे एक बनाएंगे, कैसे प्रोजेक्ट, तो ये किस तरह ये सारा काम होगा। स्टेजिंग एरिया को हम इंडेक्स एरिया भी कहा जाता है, कहते हैं, ठीक है। और ये, ये उन फाइल्स को मैनेज करता है जो आपने ऐड की हों कि जी मैंने इनमें चेंजेस कर ली है, मैं इनको कमिट करूँगा आने वाली जो भी हमने जो पुश करनी है चेंजेस सर्वर पे, तो मैं इसको ऐड करूँगा।
ओके, और इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्या हमारे पास, जब ये स्टेजिंग एरिया के अंदर ये फाइल्स आ जाती हैं तो देन क्या किया जाता है, इनको हम लेके जाते हैं वापस अपनी लोकल रिपोजिटरी के अंदर चेंजेस को कमिट करते हैं, राइट। तो ये हमारी जो तीन स्टेजेस हैं इनको हम प्रैक्टिकली आगे चल के देखते हैं। तो इन शॉर्ट अगर हम देखें, if a file version if a file version is in the dot git directory, आपकी जो गिट डायरेक्टरी में अगर कोई फाइल पड़ी हुई है जिसको हमने चेंज नहीं किया वो क्या कहलाएगी, कमिटेड। उसके बाद if a file is modified and has been added to the staging area, ये स्टेज कहलाएगी। और if a file has modified since the last checking of the file from the Git directory but has not added to the staging area, तो हम कहेंगे ये मॉडिफाइड फाइल कहलाती हैं। तो हम ये तीनों टर्म्स को प्रैक्टिकली अब हम देखेंगे, जितनी टर्म्स अभी तक हमने की है, तो एक्चुअल हमारा प्रैक्टिकल नेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है। तो let move to our next topic.